Hello everyone and welcome to educaptain. So बेटा आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि एक्चुअल में B.Com एज अ करियर अब ये डिग्री करना वर्थ इट रहेगा भी या नहीं रहेगा? क्या ये डिग्री आउटडेटेड तो नहीं हो गई है? आज के ज़माने में बहुत नए नए कोर्सेज हमारे पास अवेलेबल है। क्या तीन से चार साल बाद ऐसा ना हो कि जॉब लेने के लाले पड़ जाए? मैं एक्चुअल में बहुत ग्राउंड लेवल पे आके बहुत प्रैक्टिकल होके आपसे बात करना चाहता हूँ, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि अगले तीन से चार साल बाद आप सिर्फ वो डिग्री का पर्चा लेके घूमते रहो और आपकी डिग्री की कोई वैल्यू ना रहे। चलो इस पर बहुत रोशनी डालेंगे। यार देखो, अगर मैं आज के एरा की बात करता हूँ, नो डाउट बहुत अमेजिंग कोर्सेज अवेलेबल है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अपने आप में बूम कर रहा है यार। देन उसके बाद इन्वेस्टमेंट बैंकिंग हमारे पास आया है, प्राइवेट इक्विटी हमारे पास है, बहुत सही है, बहुत बूमिंग कर रहा है। तो क्या ऐसे में अब ये चार साल इस डिग्री पे लगाना वर्थ इट रहेगा या चार साल बाद होगा क्या सर? क्या इसका कुछ वैल्यू रहेगा नहीं रहेगा? चलो बात करते हैं यार। देखो सबसे पहले यार देखो B.Com की अगर हम बात करते हैं, मतलब कि बैचलर्स ऑफ commerce, ये डिग्री जो है अभी कुछ सालों के अंदर जो है ये तीन साल की थी, अब ये जो है वो चार साल की डिग्री भी आप लोगों की हो चुकी है। चार साल की डिग्री होने से यहाँ पे फर्क क्या पड़ा है बेटा कि आपके पास मल्टीपल एग्जिट पॉइंट आ गए हैं। मतलब कि अगर आप पहले साल के अंदर एग्जिट करना चाहते हो तो आप कर सकते हो, आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा। सेकंड ईयर के अंदर आपको डिप्लोमा मिल जाएगा, थर्ड ईयर के अंदर आपको डिग्री मिल जाएगी और फोर्थ ईयर के अंदर आपको ऑनर्स के साथ रिसर्च की जो है वो डिग्री मिल जाती है इसी के अंदर। मतलब कि अगर आप फर्स्ट ईयर के अंदर गए, आपको लग रहा है कि नहीं यार ये कोर्स अपने लिए नहीं बना है, ठीक है, तो आप वहीं एग्जिट ले सकते हो। हालांकि दिल्ली यूनिवर्सिटी ने अभी इस पे कुछ ऑफिशियल अपडेट नहीं दिए कि वो चार साल की करने वाले हैं, इस साल क्या करने वाले हैं, but yes new education policy के अंदर ये बात तय है कि आपका चार साल का ही ये चीज़ होने वाली है। चलो बेटा आगे। अब उसके बाद अगर मैं B.Com की बात करता हूँ ना बेटा, तो B.Com एक ऐसा कोर्स है जो कि किसी स्पेसिफिक डायरेक्शन को टारगेट नहीं करता। यहां पे मैनेजमेंट की हर एक फील्ड, क्या कह रहा हूं, अगले तीन से चार साल के अंदर मैनेजमेंट की हर एक फील्ड, चाहे वो आपका रिस्क मैनेजमेंट हो जाए, आपकी अकाउंटिंग हो जाए, economics, finance, e commerce, insurance, business analytics, entrepreneurship, marketing, HR, हर एक चीज का ज्ञान आपको मिलेगा। अगले तीन से चार साल के अंदर वो ये सारी फील्ड जो है वो आप टटोलोगे, इनके बारे में जानोगे, हर एक सब्जेक्ट जो है आप लोग पढ़ने वाले हो। देन उसके बाद तीन से चार साल बाद आपके पास ऑप्शन होगा कि या तो आप मास्टर्स करने के लिए आगे बढ़ोगे या फिर आप जॉब की तरफ आगे बढ़ोगे। अब अगर आप मास्टर्स करने के लिए आगे बढ़ते हो तो वो तीन से चार साल इतने पर्याप्त होंगे कि आपको बेहतर जो है वो क्लैरिटी मिल जाएगी कि जनाब मेरा इंटरेस्ट एक्चुअल में आ किस फील्ड के अंदर रहा है, क्या मेरा इंटरेस्ट जो है वो एचआर फील्ड के अंदर है, क्या मार्केटिंग के अंदर है। तो अगर आप मास्टर्स करने का प्लान करते हो तो आगे आप एमबीए कर सकते हो, एमबीए उस स्पेसिफिक डायरेक्शन के अंदर कर सकते हो, क्योंकि B.Com ऐसी डिग्री है जो कि स्पेसिफिक नहीं है। तो आप मास्टर्स को जो है वो स्पेसिफिक डायरेक्शन के अंदर लेके जा सकते हो, मास्टर्स इन जो है आप फाइनेंस कर सकते हो, एमबीए इन मार्केटिंग कर सकते हो, एमबीए इन एचआर कर सकते हो, आप एमकॉम जो है वो कोर्स आगे परस्यू कर सकते हो, ठीक है। तो ये आपको जो है वो बहुत स्पेसिफिक डायरेक्शंस आगे दे देगा, ठीक है। ये तो एक बात हो गई। अगर आपको लगता है कि तीन चार साल, तीन या चार साल बाद मुझे जॉब के अंदर जो है वो घुसना है, तो जॉब के अंदर भी आपके पास गवर्नमेंट सेक्टर जो है प्रॉपर ओपन है। आप जो है आगे यूपीएससी के लिए प्लान कर रहे हो, आप बिल्कुल इस डिग्री के साथ दे सकते हो। आप जो है जो ग्रेड बी लेवल की पोस्ट होती है, जो कि रेलवेज बैंकिंग के पेपर्स होते हैं, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के पेपर होते हैं, आप वो एग्जाम्स के लिए बिल्कुल एलिजिबल हो। मतलब आप हर एक गवर्नमेंट जॉब के लिए आप एलिजिबल हो। देन उसके बाद अगर आपको प्राइवेट सेक्टर के अंदर बढ़ना है कि भाई मुझे बैंकिंग एंड इंश्योरेंस की तरफ आगे बढ़ना है, या कंपनीज जो आपके पास आती है वो डेफिनेटली कंपनीज आपके पास अभी भी आ रही है, 2024 के अंदर भी आ रही है, आगे भी आएँगी। यार बात पता है कहाँ आती है? बात यहाँ पे ये आती है कि ये जो आउटडेटेड का दिमाग आपके अंदर फितूर जो आया हुआ है ना, ये एक्चुअल में आप लोगों को वो लोग आपको गाइड कर रहे होते हैं जो कि खुद एक ब्रांडेड कॉलेज से जिन्होंने पढ़ाई नहीं कर रही होती। मैं आप लोगों को हमेशा से एक बात बताता हूँ भाई, कॉलेज मैटर्स अ लॉट। आप लोग किस कॉलेज से डिग्री कर रहे हो वो बहुत ज़्यादा मैटर करता है। आप किसी हाईवे के राह चलते कॉलेज से अगर डिग्री करोगे तो जाहिर सी बात है वो डिग्री जो है वो वैल्यू होल्ड नहीं करने वाली है। यार एक बात बताओ, अगर मैं बीटेक की बात करूं, बीटेक एक बच्चा आईआईटी से भी, भी करता है और बीटेक जो है एक जो है वो किसी हाईवे के कॉलेज से भी कर लेता है। आपको खुद को क्लैरिटी है इसके अंदर कि किसके पास जो है वो प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटीज बहुत ज़्यादा रहती है, कहाँ पे आपको नेक्स्ट लेवल एक्सपोजर मिल रहा होता है। तो यहाँ पे आप किस कॉलेज से करते हो वो बहुत ज़्यादा मैटर करता है। तो एक्चुअल में अगर आप ज्ञान ले रहे हो ना किसी से, वो एक्चुअल में ज्ञान उसी से लो जो कि बहुत किसी एक अच्छे कॉलेज से पढ़ाई जिसने की हो। मैं खुद Shaheed Sukhdev college of business study से पास आउट हूँ मेरे भाई। मैनेजमेंट एक बहुत बेस्ट करियर ऑप्शन आपके लिए, जिसमें से B.Com जो है वो अमेजिंग है। और मैं आप लोगों की बात बताऊं, मैं Shaheed Sukhdev college of business studies के लिए था, कॉलेज के अंदर था। यहाँ पे जो है बेटा ये इंडिया का बेस्ट मैनेजमेंट कॉलेज है। बीएमएस की अमेजिंग कंपनीज यहाँ पे आती है और हमने प्लेसमेंट सेल यहाँ पे बनाया, कंपनीज को बहुत क्लोजली ऑब्जर्व किया है, ठीक है। एसआरसीसी जो कि आपका B.Com के लिए इंडिया का one of the best college जो है वो माना जाता है, वहां पे जो कंपनीज आती है और जो एसएससीबीएस के अंदर शहीद सुखदेव के अंदर जो कंपनीज आती है वो कॉमन ही कंपनीज आ रही होती है। मतलब कि कंपनीज जो है वो कॉलेज का टैग देख के आप लोगों के पास आ रही होती है, क्योंकि उन्हें पता है कि इन कॉलेजेस के अंदर जो बच्चे आते हैं ना वो बहुत मेहनत करके आते हैं, वो अपनी लाइफ के अंदर बहुत कुछ उखाड़ के आते हैं, वो कुछ जिंदगी के अंदर आगे करना चाहते हैं। समझ रहे हो मेरे भाई? तो कॉलेज बहुत ज्यादा मैटर करता है। इस अगर मैं आप लोगों को प्लेसमेंट्स की बात करता हूं, अगर मैं टॉप कॉलेज की B.Com की बात करता हूं बेटा, यहाँ पे एसआरसीसी आपकी लिस्ट के अंदर पहले नंबर पे होना चाहिए। लगभग बीस हजार रुपए के आसपास फीस पड़ती है और पैंतीस लाख रुपए हाईएस्ट पैकेज यहां से निकल रहा है। कहां से आउटडेटेड हो गई डिग्री आप लोगों के मेरे भाई? अगर मैं मेरे विमेन जितने भी कैंडिडेट्स है बेटा, आपका लेडी श्रीराम कॉलेज जो है एलएसआर के जस्ट नीचे होना चाहिए और अगर ये पहले नंबर पे भी आ जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। लगभग तेईस से पच्चीस हजार रुपए फीस पड़ रही होती है और चवालीस लाख रुपए हाईएस्ट पैकेज जो है वो यहां से निकल रहा होता है। इसी साल रिसेंटली रिसेंटली निकले ये सारे पैकेजेस, कहां से आउटडेटेड हो गया भाई? ये बिल्कुल भी कुछ भी आउटडेटेड नहीं है। आप ज्ञान सही बंदे से लो। मैं आप लोगों की बात बताऊं, एलएसआर एसआरसीसी के अंदर, इनफैक्ट सुखदेव के अंदर भी, जो कि बीएमएस के लिए नोन है कॉलेज, हर साल हम बच्चे पहुंचाते हैं, हर साल उन कॉलेजेस के अंदर। कभी भी कॉलेज के अंदर जाते हैं ना तो बच्चे ऐसे घेर लेते हैं कि भैया आप हमारे कॉलेज के अंदर आ गए हो। और यार ये हमारी ना दिन रात की मेहनत है कि हम बच्चों को इन कॉलेज के अंदर पहुंचाते हैं। पता है कैसे पहुंचा पाते हैं? यहाँ पे जब कॉलेज के अंदर आप जाते हो ना तो उससे पहले आपको सीयूईटी एंट्रेंस टेस्ट देना होता है। इसकी प्रॉपर कंप्लीट प्रिपरेशन जो है वो हम लोग करा रहे होते हैं। आप लोगों को इंडिया का बेस्ट कोर्स जो है बेटा हम लोग दे रहे हैं। यहाँ पे एवेंजर्स बैच हमारा अवेलेबल है। आप अपनी सहूलियत के हिसाब से हमने जो है वो तीन कॉम्बिनेशंस निकाले हुए, Avengers essential batch, Avengers gold batch, Avengers platinum batch. Avengers essentials batch के अंदर बेटा आपकी इंग्लिश कंप्लीट प्रिपेयर कराते हैं, उसके साथ आपको सारे मॉक टेस्ट जो है वो अवेलेबल करा देते हैं। बाकी अगर आप चाहते हो कि सर इंग्लिश तो हमारी प्रिपेयर हो, हमारे पास मॉक टेस्ट तो अवेलेबल हो, इसी के साथ हमारा जनरल टेस्ट प्रिपेयर हो जाए और हायर मैथ्स अप्लाइड मैथ्स भी प्रिपेयर हो जाए, तो आप एवेंजर्स गोल्ड बैच ले सकते हो। बाकी अगर आप चाहते हो कि भाई मेरे को commerce के डोमेन सब्जेक्ट्स भी प्रिपेयर करने सर, तो आप जो है बेटा यहाँ पे हमारे एवेंजर्स प्लैटिनम बैच का पार्ट बन सकते हो। ये रहा आपके सामने सारी चीजें। आप लोगों को ई बुक्स जो है इन तीनों ही बैचेस के अंदर मिल जाते हैं, मॉक टेस्ट तीनों ही बैचेस के अंदर मिल जाते हैं, डाउट सपोर्ट तीनों ही बैचेस के अंदर मिल जाता है, और इंडिया की बेस्ट फैकल्टीज जो है आप लोगों को पढ़ा रही होती है। यही वो कोर्स है जिससे हमने C U E T all India rank one निकाले। हर साल अगर मैं लास्ट ईयर की बात स्पेसिफिक होकर करूं, लगभग तीस बच्चे हम एस आर सी सी पहुंचाते हैं। सुखदेव के अंदर जो है वो ग्यारह बच्चे हमने पिछले साल पहुंचाए हैं, तो ये बहुत बड़ा नंबर है बेटा। चलो बिना समय वेस्ट के वापस की तरफ यहां पर आ जाते हैं। तीसरे नंबर पे बेटा लिस्ट के अंदर डाल दो आपका सेंट जेवियर्स कोलकाता, क्योंकि ये जो है कोलकाता का कॉलेज है तो पिचासी से नब्बे हजार रुपये इसकी फीस पड़ती है। पैकेज आपका इसका एवरेज पैकेज की बात करो तो seven point five lakh rupees per annum पहुंच जाता है। चौथे नंबर पे आपका अगेन दिल्ली यूनिवर्सिटी का बेटा हंसराज कॉलेज होना चाहिए, इसकी फीस लगभग बाईस हजार रुपये पड़ती है। पैकेज आपका देख सकते हो thirty six point five lakh rupees per annum जा रहा है। भाई कहां से आउटडेटेड डिग्री लग रही है आप लोगों को? हिंदू कॉलेज बीस हजार रुपए फीस है, तीस से बत्तीस लाख रुपए पैकेज जा रहा है यहाँ पे। देन उसके बाद अगर मैं बात करूं क्राइस्ट यूनिवर्सिटी आपको बहुत सारे कॉम्बिनेशंस प्रोवाइड करती है। क्राइस्ट यूनिवर्सिटी B.Com की इतनी स्पेशल फील्ड्स आपको प्रोवाइड करती है, तो भाई अमेजिंग है। यहाँ पे चार साल की जो है, क्योंकि प्राइवेट यूनिवर्सिटी आप लोगों की, तो ग्यारह लाख रुपए फीस पड़ती है और आपका ग्यारह से बारह लाख रुपए जो है पर एनम का यहाँ पे हाईएस्ट पैकेज निकल जाता है। देन उसके बाद आप सेवन नंबर पर दिल्ली यूनिवर्सिटी के कॉलेजेस लाइक आपका किरोड़ीमल कॉलेज हो गया, रामजस हो गया, वेंकी हो गया, ये भी आप अपने सेवन्थ नंबर पर रखिए। अमेजिंग कॉलेजेस हैं यार ये लोग। अगर मैं यहाँ पे इनकी बात करूँ, देखो क्राइस्ट यूनिवर्सिटी का जो है अपना खुद का एंट्रेंस टेस्ट होता है। देन उसके बाद जो है सेंट जेवियर्स कोलकाता के अंदर एडमिशन अलग तरीके से होता है। बाकी यहाँ पे जितने भी कॉलेजेस हैं आपके सब सीयूईटी बेसिस पे होते हैं। आपका क्राइस्ट यूनिवर्सिटी के हम प्रॉपर प्रिपरेशन कराते हैं।
इनफैक्ट अगर आप बीबीए बीएमएस करने का प्लान करो आईपीमैट इंदौर, रोहतक, जिपमैट से, तो भी हम आप लोगों की कंप्लीट प्रिपरेशन जो है वो करा रहे होते हैं बेटा। आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को आना है सिर्फ और सिर्फ study dot educaptain dot in, और जो भी बैच आपको आपकी नीड के हिसाब से कंप्लीट लग रहा होता है आप उस बैच के अंदर आके जो है एनरोल कर सकते हो। सो बेटा ये जो भ्रम है आपके दिमाग के अंदर कि भाई हमारा जो आ, क्या कहते हैं, हमारा B.Com की जो डिग्री है वो आउटडेटेड है, मैं आप लोगों को यही बात बोलूंगा कि ज्ञान उससे लो जिसको एक्चुअल में ग्राउंड रियलिटी पता हो। I hope आपको क्लैरिटी मिली होगी। ऐसे ही बेस्ट, ऑथेंटिक और जेन्युइन वीडियोस हमेशा आप लोगों के लिए बनाता रहूंगा। मिलता है किसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर, मुझे दीजिएगा इजाजत। Till then bye bye and take care.